नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी को अपनी YouTube channel Free knowledge 1998 पर। हम आपको बता दें साथियों कि यूपीएससी की तरफ से CAPF यानी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स की न्यू वैकेंसी जारी कर दिया गया है, जो कि साथियों एक यूपीएससी लेवल की वैकेंसी है। साथियों हम आपको बता दें कि जो जो वैकेंसी है, जो हाई लेवल की वैकेंसी रहने वाली है। साथियों यदि आप भी डिफेंस में जाना चाहते हो, यानी साथियों BSF, CISF या CRPF या एसएसबी, यदि इसमें आप जाना चाहते हो तो आपके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो साथियों हमारे वीडियो पर आप शुरू से लास्ट तक बने रहिएगा। हम इसकी ए टू जेड जानकारी आपको देने वाले हैं। जो यूपीएससी जो यूपीएससी ने C A P C C A P F की न्यू वैकेंसी जारी किया है, इसका ऑफिशियली ऑफिशियली नोटिफिकेशन भी आपको दिखाएंगे कि इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन भी इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। पूरी जानकारी ए टू जेड जानकारी जानकारी हम इस अपनी यूट्यूब चैनल पर देने वाले हैं। आप शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा हमारे यूट्यूब चैनल पर। इसकी पूरी ए टू जेड जानकारी आपको देने वाले हैं कि इसको कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, इसकी लास्ट डेट कब है और इसमें क्या-क्या एलिजिबिलिटी रखा गया है करके। साथियों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको हम कहना चाहेंगे, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथियों बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। साथियों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। तो इसका ये नोटिफिक ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। साथियों सबसे पहले आपको बता दूं कि ये जो उसका स्टार्ट डेट रहेगा वो 15/4/2021 से इसका एप्लीकेशन अप्लाई होना चालू हो गया है और जिसका लास्ट डेट रहने वाला है 5/5/2021 को, मतलब 5 मई को इसका लास्ट डेट रहने वाला है। आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे साथियों, इस पर दिया हुआ है central arm police force assistant command examination 2021। तो ये इसका पूरा जानकारी से दोस्तों आप अब मैं आपको बता दूं कि इसको कौन-कौन अप्लाई कर सकता है और कौन-कौन नहीं कर सकता करके। सबसे पहले साथियों मैंने आपको बता दिया हूं कि इसकी लास्ट डेट कब रहने वाली है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा फिफ्थ मई 2021 को इसकी लास्ट डेट जो रहने वाली है। और मैं आपको इसमें पोस्ट की बात कर लेता हूँ कि कौन-कौन सी पोस्ट आपको इसमें देखने को मिलने वाली है। इसमें आपको सबसे पहले पोस्ट देखने को मिलने वाली है BSF की, जिसमें 35 पोस्ट है। नेक्स्ट पोस्ट आपकी जो रहने वाली है CRPF की रहने वाली है, जिसमें 36 पोस्ट है। और नेक्स्ट पोस्ट है CISF की, जिसमें 67 पोस्ट है। फिर इसके बाद रहने वाली है ITBP की, जिसमें 20 पोस्ट है। और लास्ट में आपके एसएसबी, उसमें एक पोस्ट रहने वाली है। टोटल आपकी जो वैकेंसी रहने वाली है 159 वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाली है यूपीएससी के अंतर्गत CAPF में। और आपको एग्जाम सेंटर के बारे में बात कर लें दोस्तों, तो आपको इतने एग्जाम सेंटर दिए हुए, आप इसमें से कहीं भी एग्जाम सेंटर आप पढ़ सकते हो। ठीक है साथियों, अब हम इसमें बात कर लेते हैं। सबसे पहले आपको बता दूं कि ये है ऑल ओवर इंडिया की यह वैकेंसी है, इसको इंडिया के कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात कर लें एलिजिबिलिटी कैंडि-, एलिजिबिलिटी कैंडिडेट का कंडीशन की। सबसे पहले आपको साथियों नेशनैलिटीज़ होना ज़रूरी है, मतलब आपका इंडियन होना बहुत ही ज़रूरी है। इसको ओनली इंडियन सिटीजन ही अप्लाई कर सकते हैं। और मैंने आपको बताया हूँ मतलब मेल और फीमेल, मेल और फीमेल दोनों इसको अप्लाई कर सकते हैं, दोनों दोनों के लिए वैकेंसी आई हुई है। एज लिमिट की बात करें साथियों तो आपका जो एज रहना चाहिए बीस से पच्चीस ईयर तक होनी चाहिए साथियों। बीस से पच्चीस ईयर यह तो जनरल के लिए है, जनरल के लिए साथियों बीस से पच्चीस ईयर, और एस टी, एस सी और O B C, S T S C वाले को साथियों इसमें फाइव ईयर की छूट है और ओ बी सी वाले के लिए इसमें थ्री ईयर की छूट रखा गया है गवर्नमेंट रूल्स के मुताबिक। ठीक है साथियों, तो ये इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। और मैं आपको बता दूं कि इसमें एजुकेशन क्या मांगा गया है। हम एजुकेशन की बात करें साथियों तो इसमें एजुकेशन मांगा गया है आपका किसी भी यूनिवर्सिटी से डिग्री होना बहुत ही ज़रूरी है। यदि आपका डिग्री है साथियों तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। ठीक है साथियों, अब इसमें हम और इसकी पूरी नोटिफिकेशन की पूरी ए टू जेड जानकारी मैं आपको आपको अपनी इस वीडियो पर दूंगा। आप वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा। अब हम बात कर लेते हैं साथियों इसमें सिलेक्शन प्रोसेस की। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें सबसे पहले साथियों आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा। ठीक है साथियों, इसमें रिटन एग्जामिनेशन में आपका दो पेज किए जाएंगे। नंबर फर्स्ट पर आपका पेपर लिया जाएगा जिसमें आपका क्वेश्चन पूछे जाएंगे जनरल एबिलिटी एंड इंटेलिजेंस की, जो जो दो सौ पचास मार्क्स का जो रहने वाला है। तो अब फिर आपका सेकंड पेपर होगा जिसमें आपको दो दो साथियों central general studies essay and comprehension आपका पूछा जाएगा, जिसमें 200 मार्क्स आपका रहने वाला है। ठीक है साथियों, आपके दो एग्ज़ाम लिए जाएंगे, एक ही दिन में आपका दो एग्ज़ाम लिया जाएगा। फिर आपका सेकंड रहेगा इसमें फिजिकल स्टैंडर्ड रहने वाला है। फिजिकल स्टैंडर्ड में आपको बता दूं कि क्या क्या रहेगा। फिजिकल स्टैंडर्ड में साथियों सबसे पहले आपका 100 मीटर का रेस होगा। मेल के लिए इसमें आपको सोलह सेकंड में सोलह सेकंड में पार करना होगा और फीमेल को अठारह सेकंड में। सेकंड में आपका 800 मीटर का रेस रहने वाला है, जिसको आपको मेल को थ्री मिनट पैंतालीस सेकंड में क्वालिफाई करना है और मेल को फोर मिनट पैंतालीस सेकंड में क्वालिफाई करना है। और नेक्स्ट हम बात करें लॉन्ग जंप की, तो लॉन्ग जंप में आपको थ्री पॉइंट फाइव मीटर आपका लॉन्ग जंप होगा, जिसमें आप तीन चांस दिए जाएंगे मेल को और फीमेल को भी तीन चांस दिए जाएंगे और उनका जो रहने वाला है थ्री पॉइंट जीरो मीटर्स का लॉन्ग जंप रहने वाला है। और शॉर्ट पुट्स की बात करें तो इसमें सेवन पॉइंट छब्बीस के जी इसमें रहने वाला है, जिसमें four point four point five metres आपका मेल कैंडिडेट की रहेगा और फीमेल के लिए इसमें नहीं दिया हुआ। ठीक है साथियों, तो ये इसका पूरा था और सिलेबस आपको इसमें दिख रहा होगा। और फिर आपका जो नेक्स्ट रहेगा इसमें, इसके बाद इंटरव्यू रहेगा और फिर फाइनल सिलेक्शन आपका रहने वाला है। फाइनल सिलेक्शन में आपको मेरिट बनी बना दिया जाएगा। तो इसका बहुत ही लंबा नोटिफिकेशन है साथियों, जो जो इंपॉर्टेंट जानकारी थी मैं आपको दे दिया हूँ। तो एक और जानकारी मैं आपको देना चाहता हूँ साथियों कि ये जो है ये ऑनलाइन इसके आवेदन होंगे, यह वैकेंसी ऑनलाइन है, ये ऑफलाइन नहीं है। ठीक है साथियों, तो आपको मैं एक बार और याद दिला दूं कि इसकी जो लास्ट डेट है पाँच मई को रहने वाली है। ठीक है साथियों, क्वालिफिकेशन की बात करें तो मैंने आपको बता दिया हूँ, आपका एनी कोई भी कॉलेज से, इंडिया के किसी भी कॉलेज से आपका डिग्री होना बहुत ही ज़रूरी है, तो इसको अप्लाई कर सकते हो। तो इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है साथियों, यदि आप इसको प्रोवाइड करवा प्रोवाइड करना चाहते हो, यदि आप इसको लेना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ मैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डा, डाल दूँगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। और यदि आपको अन्य कोई भी डाउट होता है साथियों तो आप हमारे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा, वहाँ पर आप वहाँ पर आप अपना डाउट क्लियर कर सकते हो या आप कमेंट भी कर सकते हो, वहाँ पर मैं आपको रिप्लाई दे दूँगा। ठीक है साथियों, तो I hope कि आपकी वीडियो पसंद आई हो। तो साथियों ऐसे ही गवर्नमेंट Government जॉब की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को दबा दीजिएगा। Jai hind.